तो साथियों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DSP Nifty bank index fund direct growth NFO के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एक नया एनएफओ है जो यहाँ पर 15 मई 2024 को लॉन्च हो गया है और 27 मई 2024 तक ये ओपन रहेगा। जो इस बीच में अप्लाई करेंगे उनको यहाँ पर अलॉटमेंट मिलेगा 4 जून को। अगर इस बीच में आप अप्लाई नहीं करते हैं तो 4 जून के बाद भी आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। ये ओपन एंडेड एनएफओ है। यहाँ पे एनएवी रहने वाली है टेन रुपीज़ की। तो ये कंपनी क्या करती है या एनएफओ किस टाइप का है, इस बात में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो देखिए, ये एक इक्विटी टाइप का एनएफओ है जिसमें पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है और वो जिस सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट होने वाला है वो बैंकिंग सेक्टर के अंदर, यानी कि आपका इन्वेस्टमेंट इंडिया के टॉप बैंक्स के अंदर होने वाला है। आप जो पैसा लगाओगे वो उन शेयर्स के अंदर इन्वेस्ट कर दिया जाएगा, उन कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट कर दिया जाएगा जो बैंकिंग सेक्टर की कंपनीज है। तो एक तरीके से वेरी हाई रिस्की है, क्योंकि जो भी सेक्टोरियल फंड होता है वो एक तरीके से रिस्की कैटेगरी का होता है। यहाँ पर अगर हम एक्सपेंस रेशो की बात करें तो यहाँ पर कोई भी एक्सपेंस रेशो डिक्लेयर किया गया नहीं है, ना ही एग्जिट रोड को यहाँ पर अभी तक डिक्लेयर किया गया है। आगे बात करें इसके इन्वेस्टमेंट की, तो अगर आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो हंड्रेड रुपीज़ से आपको एसआईपी करनी होगी और हंड्रेड रुपीज़ का आपको इसके अंदर लमसम करना होगा। तो एसआईपी और लमसम दोनों का अमाउंट यहाँ पर सेम रखा गया है। जिस म्यूचुअल फंड ने, जिस एएमसी ने इस फंड को लॉन्च किया गया है उसका नाम है DSP mutual fund. काफ़ी जानी पहचानी और well known fund fund house है, अच्छी कंपनी है जो यहाँ पर इंडिया में टेंथ रैंक रखती है according to the total assets. 1996 के अंदर स्टेब्लिश हुई थी और टोटल एयूएम आप देख सकते हो एक लाख पचास हज़ार नौ सौ सत्ताईस करोड़ का इसका टोटल एयूएम है। जिस बेंचमार्क को ये फॉलो करने वाले हैं वह Nifty bank total return index, इसको ये फॉलो करने वाले हैं। तो आगे इस वीडियो की डिटेल में हम जानेंगे Nifty bank total return index को। तो यहाँ पर निफ्टी बैंक टोटल इंडेक्स में क्या चीज़ें हैं वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो देखिए, इसके अंदर ये जो फंड है वो यहाँ पर बैंक्स के अंदर इन्वेस्ट करता है और जो इसके अंदर है, इस इंडेक्स में है, वो है टोटल यहाँ पर बारह बैंक्स हैं। सेम एनुअली यानी कि हर छः महीने के अंदर इन बारह बैंक्स को रिव्यू किया जाता है, उसके बेस पे यहाँ पर चेंजेस कर दिए जाते हैं, रीबैलेंसिंग कर दी जाती है अगर कोई परफॉर्म ठीक से नहीं कर रहा है तो। यहाँ पर अगर हम रिटर्न देखते हैं तो यहाँ पर जब से ये साल स्टार्ट हुआ है तब से यहाँ पर इनके जो रिटर्न है 2.29 के यहाँ पर रिटर्न है। तो बैंक्स ने अभी इस साल के अंदर बहुत कम यहाँ पर रिटर्न दिए हैं जब से ये इस ईयर स्टार्ट हुआ है। लास्ट वन ईयर में 15 पॉइंट का रिटर्न है, फाइव ईयर के अंदर 11 परसेंट का रिटर्न है और जब से ये चालू हुआ फंड वहाँ से लेकर अभी तक लगभग 19 परसेंट का यहाँ पर रिटर्न है। तो फाइव ईयर के अंदर कोई ज़्यादा अट्रैक्टिव रिटर्न नहीं है, वन ईयर के अंदर भी ज़्यादा अट्रैक्टिव रिटर्न नहीं है और यहाँ पर अभी तक कोई ज़्यादा अट्रैक्टिव रिटर्न नहीं है क्योंकि बैंकिंग सेक्टर अभी यहाँ पर ठीक से चला नहीं है। और जो भी ये जो भी बना ना एक साल के अंदर ही फिफ्टीन परसेंट का, ये भी इसलिए चला है क्योंकि पीएसयू जो बैंक्स है ना वो अच्छे चले, अच्छे भगे थे, इस चक्कर में यहाँ पर ये बढ़ गया। अगर प्राइवेट बैंक की बात करें तो प्राइवेट बैंक फ्लॉप थे, इसकी वजह से यहाँ पर अभी इसका रिटर्न यहाँ पर कम था वन ईयर में और फाइव ईयर के अंदर भी देखें तो फाइव ईयर में से पहले तो पीएसयू बैंक में नहीं चलते थे, इसलिए यहाँ पर इनका रिटर्न बहुत कम है। आपको देखें फाइव ईयर के अंदर तो इलेवन परसेंट इनका रिटर्न है।
अब बात कर लेते हैं इनका। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको अलग अलग कैटेगरी दिखाई देगी। तो बैंकिंग जो है यहाँ पर वो इस जगह पे है अभी, जबकि और सेक्टर आप देख सकते हैं, और सेक्टर का आप नंबर देख सकते हैं कि कितने परसेंट का इन्होंने वन ईयर में रिटर्न दिया। तो बैंकिंग ने यहाँ पर रिटर्न दिया है लगभग बारह परसेंट का, तो ये यहाँ पर कम, यहाँ पर इसका जो बार है वो छोटा बार बन रहा है बैंकिंग का। अब कौन से बैंक के अंदर आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है, तो सबसे पहले जो बैंक के अंदर इन्वेस्ट होने वाला है वो बारह बैंक है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वेटेज डिसाइड किया गया कि कौन से बैंक के अंदर कितना आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो एच डी एफ सी बैंक में सबसे ज़्यादा वेटेज है twenty nine point zero four percent का, और H D F C bank की अभी यहाँ पर साल भर से चल नहीं रहा। आई सी आई सी आई बैंक बहुत अच्छा चला है, तेईस परसेंट इनका वेटेज है। Axis bank nine point seven six, State Bank nine point five seven. तो आप ये देख सकते हैं इन बैंक्स के अंदर आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है। अगर आप ऐसे पर्टिकुलर किसी शेयर में लेके करते हैं तो आपको आपको समझ में नहीं आता कि यार आप इंडस बैंक में करो कि बैंक ऑफ बड़ौदा में करो, लेकिन आपको एक पूरा बास्केट मिलने वाला है यहाँ पर इन प्राइवेट बैंक का और यहाँ पर गवर्नमेंट बैंक्स का, सरकारी बैंक का, एक तरीके से बारह बैंक्स का आपको बास्केट मिलने वाला है। इन बैंक्स के अंदर आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है। और ये जो इंडिया के टॉप बैंक्स है, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये इंडिया के टॉप बैंक है जिनके अंदर आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है। अब यहाँ पर जिन दो बैंक्स के अंदर आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है उनको हमारे लिए जानना जरूरी है कि वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। तो H D F C bank की अगर हम बात करें तो H D F C bank की अभी जो प्राइस चल रही है वो चल रही है चौदह सौ चौंसठ रुपये की, और हाई इसने बनाया था सत्रह सौ अट्ठावन रुपये का, है ना, एक साल पहले। तो अपने हाई से तो काफ़ी लो प्राइस के ऊपर चल रहा है, और जिस तरह से इसने अपने रिटर्न दिए हैं और यहाँ पे इसका जो पीई है और जो बुक वैल्यू है उससे ज़्यादा प्राइस के ऊपर ये ट्रेड नहीं कर रहा, तो अभी ये रीजनेबल प्राइस में यहाँ पर अवेलेबल है। आईसीआईसीआई की बात करें जिनके अंदर ज़्यादा वेटेज है केवल उनको हम यहाँ पर रिव्यू करेंगे, क्योंकि यहाँ पर इन बैंक्स के अंदर हमारा पैसा लगने वाला है, इसलिए इनको ध्यान दे, इनको रिव्यू करना जरूरी है। ग्यारह सौ तीस की प्राइस पे चल रहा है और ऑल टाइम हाई यहाँ पर ग्यारह सौ सत्तर है लास्ट के वन, वन ईयर का। तो ये तो अपने जो लास्ट के वन ईयर है उसके नज़दीक ही चल रहा है, लेकिन फिर भी अगर यहाँ पे इसका स्टॉक पीई देखें अठारह रुपये का है, और यहाँ पर जो इस सेक्टर का जो अगर हम पीई देखते हैं तो पीई यहाँ पर चल रहा है, पी का मीडियन है यहाँ पर लगभग बारह का, ये देख सकते हैं आप ग्यारह पॉइंट अड़सठ का यहाँ पर सेक्टर का पीई है। तो अपने सेक्टर के पीई से ये अठारह के पीई पे चल रहा है, तो कोई ज़्यादा यहाँ पर अभी ज़्यादा इतना महंगा नहीं है, तो ज़्यादा महंगे नहीं है शेयर्स दोनों H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं यहाँ पर इनके पीई रेशो की। तो देखिए इनका जो पीई है बैंक निफ्टी का वो अभी चल रहा है आज की डेट में 14.7 का, क्लियर। अब हम ये देखते हैं कि क्या हमें ये बैंक निफ्टी जो है अभी महंगा मिल रहा है या सस्ता मिल रहा है। तो पीई को हम देखते हैं इसके एवरेज के कुछ टाइम के एवरेज से। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं वन ईयर के से, तो वन ईयर का आप देखेंगे तो वन ईयर का एवरेज था सिक्सटीन का और अभी ये चल रहा है फोर्टीन पे।
है ना। तो अभी सस्ता है एक साल के तुलना में। अगर हम दो साल का एवरेज देखते हैं, यानी कि एवरेज का मतलब है कि पूरे दो साल के अंदर बैंक का जो पी का एवरेज है वो है 16 का, और अभी ये ट्रेड कर रहा है 14 पर, तो इसका मतलब एवरेज से सस्ता भी हमें मिल रहा है। इसे हम फाइव ईयर का देखें तो फाइव ईयर में चल का एवरेज है 25 का और करंट पी है 14 का, यानी कि अगर हम इसको देखें तो पाँच साल के एवरेज की तुलना में अभी हमें ये बैंक निफ्टी सस्ता मिल रहा है। पी का मतलब ये हुआ। अगर हम पीबी की बात करें तो प्राइस टू बुक रेशो की बात करें तो इसका प्राइस टू बुक रेशो चला है 2.80 का। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं वन ईयर में तो वन ईयर का जो average price to book ratio 2.84 का है और अभी ये चल रहा है 2.46 का। तो प्राइस टू बुक वैल्यू भी यहाँ पर ज़्यादा नहीं है, दो साल के अंदर भी ज़्यादा नहीं है और फाइव ईयर की से भी कंपैरिजन में ज़्यादा नहीं है। तो प्राइस टू बुक वैल्यू भी ठीक है इसका और यहाँ पर इसका ईपीएस भी ठीक है। और अगर हम डिविडेंड की बात करें यहाँ पर तो डिविडेंड यील्ड भी इसने लास्ट के वन ईयर में एवरेज देखिए वन ईयर का तो 0.81 है और यहाँ पर करंट चल रहा है 0.87 का, है ना। तो डिविडेंड में भी अच्छी इसकी ग्रोथ है। तो यहाँ पर ये जो तीनों फैक्टर है ना, यहाँ पे तीनों फैक्टर जिनको हमें चेक करना चाहिए कभी भी किसी स्टॉक को बाय करे चाहे म्यूचुअल फंड को बाय करे, पीबी, पीई, ईपीएस, प्राइस, ये सारे अभी हमें रीजनेबल यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं इन सब फैक्टर्स को देखते हुए। तो अब यहाँ पर अच्छा एक चीज़ और है लास्ट में कि इनके फंड मैनेजर को यहाँ पर और देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, देखिए डीएसपी का सबसे अच्छा मुझे लगता है फंड मैनेजर। इनके जो फंड है ना, जिस फंड को आप बैंक बैंक इंडेक्स के फंड को आप जो लॉन्च होने वाला है उसके जो फंड मैनेजर वो है अनिल घेलानी और दीपेश शाह। अब हम इनकी प्रोफाइल देखते हैं। देखिए इन्होंने अनिल जो घेलानी है इनको 26 ईयर का यहाँ पर टोटल एक्सपीरियंस है, 26 ईयर का एक्सपीरियंस है। 2003 से 2003 से ये डीएसपी ग्रुप के, के साथ में जुड़े हुए हैं और आप देख सकते हैं इनका जो रिटर्न है कितने सारे फंड्स को मैनेज कर रहे हैं, ये लगभग 18 फंड्स को यहाँ पर मैनेज कर रहे हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बेंचमार्क इंडेक्स है उससे देखते हैं कि क्या उन्होंने बेंचमार्क इंडेक्स से फाइव ईयर के अंदर रिटर्न्स ऐसे जनरेट करके दिए हैं जो यहाँ पर बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर रहे हैं। तो यहाँ पर लगभग फाइव ईयर के अंदर तो फाइव ईयर के में ज़्यादा डेटा नहीं है क्योंकि कुछ फंड नहीं जुड़े थे, तो यहाँ पर वन ईयर का देख लेते हैं। तो वन ईयर में यहाँ पे भी ठीक है, यहाँ पे ठीक है। तो वन ईयर में मोस्टली यहाँ पर जो रिटर्न्स है वो बेंचमार्क इंडेक्स की इक्वल है, ये यहाँ पर ज़्यादा यहाँ पर जनरेट करके इन्होंने दिए हैं। तो काफ़ी टाइम से यहाँ पे जुड़े हुए हैं, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, ये एक पॉजिटिव बात है। ये जो फंड मैनेजर है इनको ट्वेंटी ईयर्स का एक्सपीरियंस है, लेकिन यहाँ पर ये 2019 से यहाँ पर इस म्यूचुअल फंड में जुड़े हुए हैं डीएसपी वाले में, और जो कि ईटीएफ और पैसिव इन्वेस्टमेंट को ये देखते हैं। तो ये ज़्यादा लंबे समय से इसमें जुड़े हुए नहीं है, लेकिन इनका टोटल एक्सपीरियंस ट्वेंटी ईयर्स का है। तो ये जो फंड्स को मैनेज कर रहे हैं आप देख सकते हैं कितनी बड़ी लिस्ट है, ये ईटीएफ को मैनेज करते हैं, अट्ठारह ईटीएफ की यहाँ पर लिस्ट है।
और यहाँ पर जो बेंचमार्क को देखें तो लगभग यहाँ पर बेंचमार्क के लगभग इन ईटीएफ्स के यहाँ पर रिटर्न इन्होंने जनरेट करके दिए हैं। तो फंड मैनेजर बेस्ट बोलूँगा मैं इनके, बेस्ट नंबर है इन फंड मैनेजर्स का। तो क्या हमें अब हमें इस चीज़ पे आना है कि क्या हमें इस एनएफओ में अप्लाई करना चाहिए या इसको अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। तो भाई मैं तो देखो सिंपल वर्ड के अंदर ही बोलूँगा कि आप एसआईपी मोड के अंदर है ना, एसआईपी मोड के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं एसआईपी मोड में। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि इसके अंदर इंडिया के टॉप जो ट्वेल्व बैंक्स है ना, उनके अंदर आपका इन्वेस्टमेंट होने वाला है। और टॉप में भी अभी बहुत सारे प्राइवेट बैंक के जो प्राइवेट बैंक्स हैं के जो शेयर्स हैं वो तो चले ही नहीं अभी, तो अभी उनको चलना बाकी है। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस टाइम पे आपके पास में इस इस एनएफओ के थ्रू इन पूरे प्राइवेट बैंक्स के अंदर अप्लाई करने की। ये मेरी पर्सनल राय है, आपका डिसीजन अपनी रिसर्च अपनी एनालिसिस के बेस पे ले सकते हैं, बट मेरी पर्सनल राय यही है कि बैंकिंग सेक्टर इंडिया, जब इंडिया ग्रो करेगा, इंडिया की इकोनॉमी ग्रो करेगी, तो डेफिनेटली बैंकिंग सेक्टर भी यहाँ पर ग्रो करेगा। जिस तरह से पीएसयू बैंक अभी भगे थे, आने वाले टाइम के अंदर जो प्राइवेट बैंक्स है वो भी यहाँ पर ऊपर जाने वाले हैं। तो यहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज हो सकती है आपके पास में। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी बहुत सारे बैंक तो अपने प्राइस टू बुक वैल्यू के नज़दीक यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप एसआईपी मोड में, लमसम नहीं बोलूँगा, आप एसआईपी मोड के अंदर आप इस एनएफओ के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, कोई भी सवाल है कमेंट करिए। Thanks For Watching. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना।